खरगोन महिला बाल विकार्स की टीम द्वारा सुचना पर एक नाबालिक बच्ची का विवार रुखवाया गया। खरगों शहर के गुलाब नगर में नाबालिक बच्ची के विवा के आशाकारे करता द्वारा सुछना दी गई जिस पर महिलाबाल विकार्स और पुलिस टिम पहुची लड़की के पिता से पूश्थाच की गई जिसमें लड़की के पिता का कहना है कि लड़की बालिक हो चुकी है उसके परमान पत्र की छाया परती और आधार कार्ड महिला वाल वुकास अधिकारी उपरसुत किया जाएगा अगर इसमें लड़की की उम्र कम पाई गई तो विवाह रद कर दिया जाएगा बच्ची के बालिक होने पर विवाह किया जाएगा परियोजना अधिकारी तिलोत्तमा जेन ने बताया कि सूचना पर पहुचे थे अगर बच्ची नावालिक निकली और विवाह हुआ तो वेधानी कारवाह की जाएगी खरगोन से जितिवारी की रिपोर्ट मामला यह था कि हमको सूचना मिली है चाइड लाइन से कि इसलामपुरा गुलाब बेकरी के पास में है जो एक अबालिवा हो रही है बालिका का नाव मुश्कान पिता सहजाल तो उसके हम ने की उसकी कारवाह के लिए आये थे बालिवा रुकवाने के लिए लेकिन जब यहां पर पता चला कि यह लोग अंकर सूची कल लाके हमको देंगे की उम्र कितनी है तो यह कल आके हमको देंगे उसके बाद में कारवई करेंगे कि क्या है अगर मान लो अठा से उम्र कम है वालिका की तो फिर वो शादी को रुपा देंगे और अगर अठा से हो गई है तो फिर शादी वाकाइदा हो जाएगी उनके बस इतना है इसलिए हम लोग यहां पर आए तो हमें स्रीमती तिलोत्तमाजन पर्योजन अधिकारी खरगोन हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें